नमस्ते, मैं kumar utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू करने जा रहा हूं Ganesha Dynasty. Ganesha Dynasty जो है Brahmin डायनेस्टी है और आपको मैं आपको बता दूं कि यह बंगाल के क्षेत्रों में अवस्थित है। महाराजा गणेश नारायण राय भादुरी इनका नाम है और यह जो है फर्स्ट रूरल हैं, फर्स्ट आपको राजा हैं जो आपको जिनका आपको Ganesha Dynasty को एस्टेब्लिश करने में इनका प्रथम योगदान है। और यह जो है इनका एक और नाम बहुत प्रसिद्ध है, दनुज मर मर्दन देव। इनका दूसरा नाम बहुत ही प्रसिद्ध है दनुज मर्दन देव। मैं आपको एक बात बतलाना चाह रहा हूं कि देश में राष्ट्रीय स्तर पर या आपको यह एक अब बहुत ही शुरुआत हो चुका है कि इतिहास को नवीन पद्धति से और नवीन तरीके से लिखा जाए। उम्मीद इसमें आपको हमारे परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी, परम आदरणीय गृह मंत्री जी का कई स्टेटमेंट भी आया है और हम देख रहे हैं यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, दैनिक जागरण पत्रिका है, पेपर है, दैनिक जागरण पेपर है। इसमें बार बार again and again editorial page में आ रहा है, यह बात आपको आ रहा है कि बहुत सारे राजा जो हैं उस राजा के बारे में उस पर रिसर्च किया जाना चाहिए, उसको नवीन सिलेबस में इंट्रोड्यूस किए जाना चाहिए और उनके व्यक्तित्व, कृतित्व और वक्तृत्व पर विशेष रूप से चर्चा होनी चाहिए। इस संदर्भ में कई ऐसे राजा हैं जिनका नाम मैं आपको बतला देना चाहता हूं, जैसे कश्मीर के आपको ललितादित्य मुक्तापीड हैं, उसके बाद है बहराइच क्षेत्र के राजा सुहेल देव हैं। इसी तरह से इसमें Ganesha Dynasty के राजा गणेश और उनके वंशज हैं। आज मैं उसी में पहल के तहत मैं शुरू करने जा रहा हूं और इस जो अभी प्रयास जारी है, बार बार अहोम राजवंश, लचित बरफुकन के बारे में काफ़ी चर्चाएं हुई है देश स्तर पर और इस पर काफ़ी कार्य हो रहे हैं। तो मुझे उम्मीद लगता है कि जो बीपीएससी और upsc और अन्य पब्लिक सर्विस कमीशन है, इसमें इससे संबंधित प्रश्न आएंगे और इस सभी पर मेरा वीडियो आ, आ, हमने बन, आ, डाला है और कुछ जो नहीं डाले हैं उसको हम डालने का प्रयास कर रहे हैं। उसी प्रयास के, उसी सफल प्रयास में Ganesha Dynasty जिस जो बंगाल का है, बहुत कम बच्चे जानते हैं, लेकिन इनका व्यक्तित्व, कृतित्व और वक्तृत्व बहुत महान है। इसीलिए मैं आपको दिखाना भी चाह रहा हूँ फिर से कि इसमें इनका नाम आप देख सकते हैं। दैनिक जागरण पेपर में आपको बराबर यह आ रहे हैं, एडिटोरियल पेज में आ रहे हैं और एक अंक नहीं कई अंक में इस पर बार-बार फोकस किया जा रहा है। इस तहत मैं शुरू करने जा रहा हूं Ganesha Dynasty, जो आपको ब्राह्मण सुल्तान है बंगाल का। आइए मैं इनके बारे में बतलाने से पहले कुछ सोर्स बता दे रहे हैं कि हम किस सोर्स के आधार पर इनके बारे में बता रहे हैं, क्योंकि बहुत ही कम इनके बारे में जानकारी है, लेकिन मैंने काफ़ी शोध किया है और काफ़ी शोध मेरा अभी भी छिद्रान्वेषी की तरह आपको मैं एक एक चीज़ का अध्ययन कर रहा हूँ। लेकिन यह प्रथम वीडियो है, इसमें आपको काफ़ी अच्छे जान जानने का मौका मिलेगा इनके बारे में। तो उसी तहत मैं डाल रहा हूँ, आप लोगों का सहयोग रहेगा और आप लोग बढ़िया से इसको देखेंगे, कमेंट करेंगे तो मैं और भी आगे इस पर बनाऊंगा और यह जारी रहेगा। राष्ट्रवादी जो प्रयोग हो रहे हैं, राष्ट्रवादी राजाओं का जो प्रयोग हो रहा है, उसमें उस कड़ी को ही आगे बढ़ाने में खास करके यह जो आपका जो राजा हैं, राजवंश हैं, जो बहुत प्रमुख है, लेकिन इसको बहुत तवज्जो नहीं मिला, इतिहासकारों के द्वारा बहुत तवज्जो नहीं मिला है, इसीलिए इस पर नव अन्वेषण किया जा रहा है और नवोन्मेष पद्धति से इसको प्रस्तुत किया जा रहा है। आइए मैं शुरू कर रहा हूँ। रियाज अस सलातीन जो हैं, रिटन बाय गुलाम हुसैन सलीम जैदपुरी हैं, जो यह किताब आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, आप देख सकते हैं। इसको ध्यान में रखेंगे। यह किताब है, आपको यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ और गुलाम हुसैन जो हैं उनके द्वारा यह लिखी गई है और यह सलीम जैदपुरी हैं और इसमें इन्होंने बहुत बारीकी से सभी चीज़ों को रखा है। यह pre era first British era historic book on the Muslim rule in Bengal that was published in Bengal 1788 में यह पब्लिश किया गया है। लेकिन यह बहुत ही मानक है, बहुत ही इसमें विस्तार से चर्चा किया गया है। तो इस बुक को आप ध्यान रखेंगे। यह बहुत ही अच्छी बुक के रूप में आती है। दूसरा है India in the Persianate age one thousand to seventeen hundred sixty five by Richard M Eaton. आप यहाँ पर आप देख रहे हैं यह जो है सो ईटन साहब खुद हैं, रिकार्ड एम ईटन का यह चित्र है जो आपको देखने का मौका मिल मिल रहा है। और इंडिया इन द एज मैं बतला रहा हूँ, पर्शियनेट एज जो है यह आपको आपको उसका फर्स्ट कवर आपको मैं दिखा रहा हूँ। तीसरी जो किताब है अब्द अल रज़ाक कमल अल दीन इब्न इशाक अल समरकंदी जो हैं उनके द्वारा जो किताब लिखी गई है वह है मतला अस सादेन व मजमा उल बहरैन। यह पुस्तक भी बहुत महत्वपूर्ण है और इनका जो पीरियड है आप देख रहे हैं, पीरियड बहुत महत्वपूर्ण है, फोर्टीन थर्टीन से लेकर फोर्टीन एटी टू यह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि उस काल के बारे में पूरा का पूरा सचित्र वर्णन करते हैं, काफ़ी छिद्रान्वेषी की तरह चर्चा करते हैं, तो इसको भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तारीखी फरिश्ता जो फरिश्ता के द्वारा लिखा गया है तो ये भी बहुत वैल्यूएबल ग्रंथ है। उसके बाद है ये फॉरेनर हैं, उनके द्वारा ट्रैवलर हैं जो उस काल में आते भी हैं, आपको यह Ganesha Dynasty के काल में आते हैं तो और यह मिंग मिंग हिस्ट्री के लेखक भी है, जेंग हो, इनका कई नाम है, मा ही, मा सनबाओ, जे, जेंग ही, कई नाम है। इस सभी नामों को ध्यान रखते हुए मैं बता रहा हूँ। उस काल के ट्रैवलर भी हैं और यहाँ पर काफ़ी दिन रहते हैं और एक बार नहीं दो दो बार आते हैं। तो इनका ग्रंथ उस काल के और उस समय के सविस्तार वर्णन करता है। यह बहुत ही अच्छी पुस्तक है। तो यह मैं सोर्स बताया हूँ, वैसे तो अन्य कई सोर्सेज हैं, इसको पूरे के पूरे अध्ययन करने के उपरांत, अध्ययनोपरांत मैंने इस पर बहुत ही सारगर्भित बातें प्रस्तुत कर रहा हूँ जो upsc और अन्य public service commission, BPSC including अन्य जो pcs हैं, सभी में बहुत ही प्रश्न आ सकते हैं, क्योंकि अभी पूरे के पूरे देश का ध्यान इस पर है कि हम नवीन तरह से इतिहास को रखें। अब बहुत काल हो गया और एक ही चीज़ को हम जो पढ़ रहे हैं उसमें नवीन राजाओं को जिन्होंने बहुत अच्छा अच्छा काम किया है छोटे छोटे रीजनल स्तर पर, उनका भी इतिहास में पढ़ा जाना चाहिए। तो आइए मैं आगे आपको बता रहा हूँ, महाराजा गणेश नारायण राय बहादुरी, जिसको हम कहते हैं राजा गणेश राज बहादुरी जो हैं बहुत महत्वपूर्ण है, इनको ध्यान रखिएगा। यह बरेंद्र कुलीन ब्राह्मण है, यह ध्यान रखिएगा, लैंड होल्डर है, भतुरिया एंड दिनाजपुर क्षेत्र के हैं, इसको आप ध्यान रखेंगे। यह जो है मैं इनके बारे में बतलाने से पहले थोड़ा सा मैं चर्चा कर देना चाहता हूं कि महाराजा गणेश नारायण राय बहादुरी जो हैं राजा गणेश दनुज मर्दन देव भी कहलाते हैं। उनके बाद यह जो है आपको आते हैं, उनके बेटे हैं और वह उनके बेटे हैं सुल्तान जलालुद्दीन मोहम्मद शाह। आप कहेंगे कि यह जो है कि आप यहाँ पर गणेश नारायण कह रहे हैं और दूसरे तरफ आप सुल्तान जलालुद्दीन मोहम्मद शाह कह रहे हैं, तो इनके बेटे हैं और यह, यह आपको इस्लाम धर्म कबूल कर लिए थे। क्यों कबूल किए थे इस पर भी हम आपको चर्चा करेंगे आगे, ध्यान रखेंगे। लेकिन यह जो है इनके ही आपको राजा गणेश, महाराजा गणेश के बेटे हैं और उनके जो बेटे हैं मीन्स राजा गणेश के पोते हैं सुल्तान जलालुद्दीन मोहम्मद शाह, इनके ही पोते हैं। इस पर मैं आगे और भी चर्चा करूंगा। लेकिन इस वंश में तीन ही राजा हुए और जिसमें संस्थापक आप कह सकते हैं महाराजा गणेश नारायण राय बहादुरी, शॉर्ट में हम लोग राजा गणेश कहते हैं या महाराजा गणेश कहते हैं। वैसे राजा गणेश दनुज मर्दन देव भी इनको कहा जाता है। आ, मैं आपको बता रहा हूँ यह चौदह सौ दस से चौदह सौ चौदह मीन्स फोर्टीन टेन, one thousand four hundred ten से लेके वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टीन तक यह जो है इस्टेब्लिश कर चुके थे। मीन्स इनका इस्टेब्लिश फाउंडिंग जो है ईयर है आपको 1414 एडी है, इसको ध्यान रखिए। गणेश जो है Kansa of the Muslim historian इनको कहा जाता है। आप became the king of Bengal by uprising power from the weak Ilyas Shahi Sultan. Ilyas Shahi Sultan इनके पूर्व में थे और वह जो है उनके कमजोर स्थिति और बाद में राजा की डेथ के बाद इन्होंने इस चीज़ को आपको वहाँ पर कब्जा कर लिया और उसको इन्होंने राजा घोषित किया। लेकिन उसकी भी लंबी कहानी है, लेकिन हमको कहानी में नहीं पढ़ना है क्योंकि हमको बीपीएससी यूपीएससी के बातों को रखना है, इसलिए मैं आपको चर्चा कर दे रहा हूँ। यह जो है Alauddin Firoz Shah and assume the throne of Bengal 1414, यह जो है आपको इनके एंड के बाद जो है सो यह राजा बनते हैं महाराजा गणेश नारायण राय बहादुरी। मैं आपको बता रहा हूँ यह फर्स्ट रूलर है Ganesha Dynasty की, जिसकी चर्चा मैं यहाँ पर ही कर दिया था। और इनकी वाइफ जो है त्रिपुरा, त्रिपुर सुंदरी देवी है। त्रिपुर सुंदरी देवी इनकी वाइफ हैं, स्पाउज हैं। और दूसरी इनकी पत्नी है फुलजानी, जो है विडो ऑफ गियासुद्दीन आजम शाह का है, विडो हैं। उनको भी यह मान सम्मान देते हुए, क्योंकि वह उस परिवार से जुड़े हुए थे और उनका नमक खाए थे और उनके साथ रहे थे और उनका काम किए थे, तो यह जो है उनको सम्मान देते हुए फुलजनी को इन्होंने अपनी वाइफ बना लिया। तो यह जो है एक दूसरे की भावना को भी आदर देते हुए यह इन्होंने अपना उनसे शादी कर लिया। तो इनकी दो पत्नियां थी, इसको ध्यान में रखेंगे। इनका इशू जो है, बेटा जो है सुल्तान जलालुद्दीन मुहम्मद शाह है, ठीक है ना। कैपिटल इनका गौर था, जो आपका यह जो है बहुत दिनों तक रहा आपको गौर। वैसे आपको बता देते हैं कि इनका जो क्षेत्र था राजशाही से लेके पवना जो बांग्लादेश में अभी है, वह काफ़ी फर्टाइल लैंड था, वहाँ पर इनका क्षेत्र था। गणेश जो हैं, interestingly Ganesh did not revive the Brahminical model of kingship of an earlier phase of history and rather converted his own son to Islam. इन्होंने पहले जो राजा लोग, जो हिंदू राजा लोग थे, वह ब्राह्मण जो पैटर्न था, ब्राह्मणिकल पैटर्न था, उसको फॉलो करते थे, लेकिन उसको फॉलो करते हुए इन्होंने अपने बेटे को इस्लाम कबूल करवाया। उसके पीछे कई बातें आती है, मैं उस पर भी चर्चा आपको करने जा रहा हूँ आगे। चलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इन्होंने अपने कोर्ट में वैष्णव लिटरेचर को और बंगाली लैंग्वेज को थोड़ा प्रेफरेंस ज़्यादा दिए, और ख़ास करके बंगाली ऑफिशियल में शक्ता ब्राह्मण्स लोगों को ज़्यादा वर्चस्व दिए और उनको ज़्यादा आपको तवज्जो दिए। तो इसको ध्यान में रखिएगा। इनका कंट्रीब्यूशन जो है बिल्डिंग में आर्कियोलॉजिकली बहुत ही रिच इनका था। इन्होंने आर्किटेक्चर में बहुत ही बड़ा योगदान दिया। सबसे पहला है कि कृष्णा टेम्पल जो है, कृष्ण भगवान कृष्ण टेम्पल के मंदिर को इन्होंने बनवाया, जो इनके पैलेस में ही अवस्थित था। लेकिन अभी तो रीन एंड शीर्ण और जीर्ण हो चुका है, लेकिन इसके अवशेष अभी भी पाए जाते हैं। उसके बाद है गेट ऑफ दिनाजपुर राज बाड़ी जो है आज भी आप देख सकते हैं, यही है, यह गेट है आपका राजा गणेश के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था, क्योंकि फाउंडर ऑफ दिस हाउस यही है, गेटवे टू द दिनाजपुर राजबाड़ी है जिसको आप देख रहे हैं। तो यह दो बिल्डिंग, दो बातें आज भी आपको दिखलाई पड़ता है। इसका मतलब होता है कि इन्होंने कई चीज़ें बनवाई थी, कई बिल्डिंग बनवाई थी, लेकिन दो अभी भी है। कृष्ण टेम्पल तो काफ़ी जीर्ण शीर्ण रूप में है, लेकिन यह गेट ऑफ दिनाजपुर राजबाड़ी जो है अभी भी ज्यों का त्यों है। तो इसका मतलब है कि आर्कियोलॉजी में, स्थापत्य में इनका बहुत बड़ा योगदान था, क्योंकि इसमें अभी बहुत सारे रिसर्च आने बाकी है। मेरा तो यह फर्स्ट है और मैं आपको इतना देने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आप लोगों का सहयोग योगदान अगर रहेगा तो निश्चित ही मैं और भी इस पर विस्तार से अध्ययन कर रहा हूं, शोध कर रहा हूं, छिद्रान्वेषी की तरह अध्ययन कर रहा हूं, जिसमें आपको बेहतर रिजल्ट आएंगे। चलिए मैं आपको बता रहा हूं इनके इनका जो बैटल हुआ था वह जो है आपको कई जो बंगाल के जो लोग थे उन्होंने उस समय काफ़ी वर्चस्व वाले राजा थे इब्राहिम शाह सरकी, जो जौनपुर के सुल्तान थे, उनको इन्फॉर्म किए कि आप आइए और इनको हराइए। तो इन्होंने क्या किया कि बहुत बड़ी सेना के साथ यह आते हैं और यह आपको बता दें कि लेकिन इनका सहयोग कुछ राजाओं से मिलता है। विशेष करके आपको बता देते हैं बिहार से जुड़े हुए जो राजा हैं उनके बारे में भी मैं बता दे रहा हूं, वह इनका सहयोग करते हैं, ठीक है ना। तो यह जो आपका यह जो है आपको उनका सहयोग मिलने से यह जो है सो लड़ाई होती है। आप देख रहे हैं यह जो है इब्राहिम शाह सरकी की सेना है, यह जो है इब्राहिम शाह सरकी की सेना है और उनको यह बुरी तरह हरा देती है। या जो है यह दोनों आदमी की जो सेना है बुरी तरह यह हरा देती है, इसलिए यह विनर हो जाते हैं दो आदमी का मदद से आपको बता दे रहे हैं।
आ, आ, आपको आ, यह जो है आपको ओइनवार जो है वंशज के जो राजा थे आपको वह इनको मदद करते हैं। प्लस इनकी सेना, दोनों की सेना देख रहे हैं आपका भगा देती है और यह भाग पड़ते हैं, लड़ाई के मैदान छोड़ देते हैं। और इन दोनों की ज्वाइंट जो सेना है या दोनों की ज्वाइंट सेना जो है सो हरा देती है। आप देख रहे हैं किस तरह से ये लोग भाग रहे हैं और हारे हुए जौनपुर के सेना हार गई है। इसमें इनका सहयोग बाहर से भी होता है, देश के बाहर से भी होता है, चीन के शासक का भी सहयोग होता है, अन्य कई लोगों का सहयोग होता है। बाद में ये जौनपुर के जो शासक जो है इब्राहिम शाह की हिम्मत नहीं करते हैं कि फिर से इनको अटैक करें। वैसे अटैक करने की कई बार यह कोशिश करते रहते हैं, लेकिन हर बार इनकी हार होती है। तो यह जो है इसको बैटल को कहा जाता है बैटल ऑफ पांडुआ जौनपुर कहा जाता है। बैटल ऑफ पांडुआ, पांडुआ इनका ही है, ठीक है ना। तो इसको आप ध्यान रखिए आप। तो यह जो है विशेष करके क्योंकि यह बीपीएससी में बहुत महत्वपूर्ण है, या जो है सिम्हा जो हैं आपको रूप नारायण सिम्हा जो हैं ओइनवार वंश के, उनका सहयोग होता है। और इन्हीं के जो राज दरबारी में थे विद्यापति थे, इसको ध्यान में रखिएगा। तो इनका सहयोग किए थे ओइनवार वंश के, इसको ध्यान में रखिएगा, बीपीएससी वाले बच्चे जरूर ध्यान रखेंगे। आइए मैं आपको आगे बता रहा हूँ। बाद में इन्होंने क्या किया कि अपने बेटे जो इस्लाम धर्म कबूल किए हुए थे उसको उन्होंने आपको या आपको क्या करते हैं कि उसको वह फिर से हिंदू में कन्वर्ट करते हैं। और वह कन्वर्ट जो करते हैं तो उस यज्ञ को कहते हैं, उस रिचुअल को कहते हैं गोल्डन काउ रिचुअल। या आपको गोल्डन काउ रिचुअल है, गोल्डन काउ रिचुअल जो होता है उस समय कराया जाता था। और यह जो है आपको गोल्डन, जिसको हम हिरण्य गर्भ भी कहते हैं, इसमें क्या होता है गोल्डन काउ रिचुअल और हिरण्य गर्भ होता है the rites of the golden womb, जो गर्भ होता है which allowed the Nayak a rebirth without having to go through the inconvenience of dying in the first प्लेस, मीन्स बिना डेथ किए हुए वह जो है फिर से नवीन रूप में जागृत कर देना, जो उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था फिर हिंदू में कन्वर्ट किया। तो यह इनके पिताजी ही करवाए थे, जलालुद्दीन को फिर से हिंदुइज्म में करवाए थे। और वह जो प्रोसेस था गोल्डन काउ रिचुअल्स है, हिरण्यगर्भ यहाँ पर देख रहे हैं, उनके पिताजी बैठे हुए हैं, राजा गणेश बैठे हुए हैं और इसको यह आपका गोल्डन काउ रिचुअल को इन्होंने करवाया था। तो इसको यह पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। सुल्तान जलालुद्दीन मुहम्मद शाह जो है, जिनका पूर्व में नाम था यदु नारायण, जिसको कंस झा और या कंस शाह और राजा कंस, क्योंकि यह ब्राह्मण थे, या ध्यान रखिएगा, इसलिए झा जो टाइटल है सो था कंस झा और या कंस शाह और राजा कंस और कांसी के रूप में भी जाने जाते हैं और इनका नाम महेंद्र देव के रूप में भी जाना जाता है। इसलिए कई नाम है। यह first native Muslim king of Bengal है, क्योंकि यहीं के ब्राह्मण हिंदू थे और वह कन्वर्ट किए थे, इसलिए इनको first native Muslim king of Bengal कहा जाता है। और इनको ये last sultan of Bengal to rule from Pandua, Pandua से या जो है या लास्ट सुल्तान हुए हैं, तो इसको भी ध्यान में आप रखेंगे। इनकी पत्नी जो थी, पहली पत्नी नवकिशोरी थी, जो अवनी कृष्ण कृष्णा की आपको बेटी थी और इनसे एक बेटी हुई है। जो यह जो है बाद में आ, आ, कुछ सरकमस्टांसेज ऐसा आता है जिससे यह फिर वह भतुड़िया भतुड़िया जाके रहने लगी। क्यों रहने लगी इस पर मैं आपको बतला रहा हूँ, क्योंकि यह जो है सुल्तान जलालुद्दीन मुहम्मद शाह जो है असमंतरा नाम की एक लड़की लड़की थी, जो लड़की आपको बता देना है घिवासुद्दीन आजम शाह की बेटी थी और उनसे उनका अपना बहुत ही अच्छा संबंध रहने लगा था और उनसे एक बेटा भी अरूप नारायण हुआ, जिसके चलते वह जो है सो बड़ा दुखी रहने लगी और वह जो है सो अलग रहने लगी, भतुड़िया में जा कर के रहने लगी। और इसके क्योंकि वह जो है सो वहाँ के लोग जो थे बरेंद्री ब्राह्मण जो लोग थे उनका विरोध किए कि भाई आप हिंदू से शादी किए थे, हिंदू लड़की से आप शादी किए हैं और तब फिर आप क्यों एक मुस्लिम लड़की से आप शादी किए हैं, उसका भी जीवन आप खराब कर रहे हैं और इसका भी जीवन खराब कर रहे हैं। तो इसलिए वहाँ के लोगों ने वहाँ के लोगों ने बहुत ज़बरदस्त विरोध किया है और जिसके कारण इन्होंने इसके बहुत ही विरोध हुआ, इतना विरोध हुआ कि उसको शांत करने के लिए इन्होंने आपको इस्लाम से फिर हिंदुइज्म को अपना लिया और फिर कुछ दिनों के बाद हिंदुइज्म को छोड़ करके इस्लाम धारण कर लिए। तो यह कई कारण है इनके इस्लाम में जाने का और फिर इस्लाम से हिंदू में आने का, फिर हिंदू से इस्लाम आने का। तो दो चरण में इनको बांटा जाता है। फर्स्ट फेज में 1415 टू 1416 है और दूसरा जो है आपका सेकेंड फेज है 1418 टू 1413। तो लोगों का वीरेंद्र ब्राह्मण लोगों का विरोध होने विरोध काफ़ी होने लगा, उनके परिवार से भी विरोध होने लगा, उनकी पत्नी यहाँ से छोड़ करके चली गई। तो लोगों को लगा कि भाई या राजा जो हैं सो गलत कर रहे हैं, दोनों औरतों के साथ गलत कर रहे हैं, तो इसीलिए विरोध हुआ था। बाद में यह हिंदुइज्म धारण करके लगा कि शासन चली जाएगी, तो या फिर से हिंदुइज्म ऑप्ट कर लिए। फिर जो ही शांत हुआ तो फिर से उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो यह इनका दूसरा फेज जो है, यह जो है आपको दूसरे फेज के बारे में मैं बता रहा हूं, क्योंकि इसके बारे में बहुत ज़्यादा मिंग हिस्ट्री जो आपको जेंग हो या मा ही या मा सानबो या जैन जेंग ही जो ट्रैवलर थे, वह इनके बारे में बहुत ही विस्तार से करते हैं, क्योंकि वह दो बार यहाँ ट्रैवलर ट्रैवलिंग किए थे। एक है 1421 से लेकर के 22 तक और दूसरा है 1431 से लेकर के 33 तक। मीन्स काफ़ी पीरियड दो दो बार और भी कई साल तक यहाँ रहे हैं, तो इसका मतलब है काफ़ी सविस्तार चर्चा किए हैं। और यहाँ पर मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ, प्लीज़ आप देखेंगे तो आपको बहुत और भी ज्ञान होगा। या झेंग ही जो वॉइस है, या आपको 1405 से लेके 1433 तक है। आप देख रहे हैं या चाइना से कैसे यहाँ पर आते हैं और चाइना से आकर करके यहाँ पर आप देख रहे हैं बंगाल में यह आते हैं।
अरकन एरिया में आते हैं और यह जो है 1413 टू 1415 और फिर वह यह जो है वहाँ से यह चले जाते हैं। तो प्लीज़ आप देखेंगे कि यह आपको कितना महत्वपूर्ण है और यह पूछे जाएंगे कि यह इनकी किताबें जो हैं, पुस्तकें हैं, इनका जो रिपोर्ट है यह बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ के राजा का भी काफ़ी सहयोग मिला है, इस इस दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है और सविस्तार जानकारी एक चाइनीज़ ट्रैवलर के द्वारा किया गया है, इसलिए इस पर और भी शोध करने की ज़रूरत है और भी कई नवीन विषय वस्तु की नवीन तलखियों के साथ, नवीन उड़ान के साथ इनका इतिहास हम लोगों को जानने का मौका मिलेगा, आप लोगों को भी जानने का मौका मिलेगा। यह जो है कैपिटल जो है पांडुआ से फिर गौर लाया, शुरू में आपका गौर था, फिर पांडुआ आया, फिर गौर आया है और यह जो है फिर से इसका डेवलपमेंट हुआ। आइए मैं आपको बता रहा हूँ इनका कंट्रीब्यूशन क्या है। तो कंट्रीब्यूशन लिटरेचर में बहुत ज़्यादा है। श्री कृष्ण विजय, मनसा विजय, पद्मा पद्म पुराण, कृष्ण मंगला और बहुत सारे महाभारत पर भी इनका बहुत इस पीरियड में ट्रांसलेशन हुआ, का, का, कार्य हुआ है। और स्वाभाविक है कि साहित्य का डेवलपमेंट तभी होता है, साहित्य का विकास तभी होता है जब उसके संरक्षण संरक्षण जो है राजाश्रय के द्वारा मिलता है, तब और डेवलपमेंट होता है। तो साहित्य का संवर्धन जो हुआ सो राजाश्रय के द्वारा ही होता है और राजाश्रय मिला तो काफ़ी अच्छी अच्छी लिटरेचर आई है। Contribution of architecture, curved roof of the terracotta, terracotta mosque and temples आप देख रहे हैं टेराकोटा मॉस्क इन बंगाल में यह चला है। Single dome brick building and extensive terracotta terracotta ornamentation which comes from Bengal Buddhist shrine monastery, especially Shamanpura uh, Mahavihar uh, Bangladesh में अब uh, अवस्थित है। uh, सोमपुरा महाविहार जो है उससे यह काफ़ी मिलता जुलता है, क्योंकि वहाँ पर जो यह ऑर्नामेंट टेराकोटा ऑर्नामेंटेशन है वह लिया गया है। तो यहाँ पर एक एक लाखी जो Massive one dome brick tomb Jalaluddin Shah के द्वारा बनाया गया था। उसमें इनकी वाइफ और इनके शाह, इनके बच्चे बेटे अहमद शाह का इसमें टॉम्ब है। इस पर हम आगे आपको बताने जा रहे हैं, आप देखेंगे बहुत महत्वपूर्ण है। या आपका टॉम जो है बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। आप देख रहे हैं, यही आपको बता रहा हूँ, या सिंगल डॉम्ड है। आप देख रहे हैं इस तरह से सिंगल डॉम ब्रिक इकलाखी मौसोलियम है जो पांडुआ मालदा में है, वेस्ट बंगाल में है। थ्री टॉम्ब है, एक सुल्तान जलालुद्दीन मोहम्मद शाह का, उनकी पत्नी का, उनके बेटे का है। या इसमें आप देखेंगे well decorated gate and walls है। देख रहे हैं डेकोरेशन कितना बढ़िया है। ऑक्टागोनल टावर है, देखिए यहाँ से यहाँ तक एक कोण है, फिर नीचे आप धसान देखते हैं दूसरा कोण यहाँ से यहाँ तक है, तो या वन है या टू मानेंगे, इस तरह से ऑक्टागोनल है, आठ एंगल में या है, इसको ध्यान रखेंगे। और टेराकोटा कार्विंग है, देख रहे हैं ना, ईंट के पत्थरों का या टेराकोटा है जो कार्विंग किया हुआ, कितना सुंदर फूलों से किया गया है, जो आज भी आपको दिखाई पड़ता है। तो यह टेराकोटा कार्विंग बहुत ही अच्छा है। एक लाख ही इसलिए कहा जाता है कि उस जमाने में वन लाख रुपया इसमें लगा था। आइए मैं आगे आपको बढ़ता हूँ। यह कर्व्ड कॉर्निशेस इसमें बनाए गए हैं, उसकी भी मैं आपको चर्चा कर देना चाहता हूँ। यह जो है बहुत महत्वपूर्ण है और रूफ क्राउन्ड विथ डोम्स है। देखिएगा जो यहाँ पर बंगाल रूफ जो होते हैं स्लोपिंग डोम शेप्ड में रूफ होता है, या आप देख रहे हैं, या डोम शेप्ड में रूफ होता है, या आपको दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पर आप आपको इविस है, ओड़ी है, जो ओडियानी जिसको हम लोग कहते हैं, या ओड़ी कितना बढ़िया है। और यह जो आपको दिखाई पड़ रहा है यह बिल्डिंग में क्योंकि लकड़ी का है, आप देख रहे हैं बड़ा सुंदर बनाया गया है, ईंट और लकड़ी का मिला जुला है। या ओड़ी जो है, ओडियानी हम लोग कहते हैं, अंग्रेजी में हम लोग एव्स कहते हैं, इसको ध्यान में रखेंगे, बहुत बढ़िया है। और रूफ जो है वहाँ आज भी इस तरह के बिल्डिंग आपको देखने के मिलेंगे, जो आपका कर्व्ड कॉर्निशेज है, रूफ क्राउन्ड विथ डोम्स है, डोम्स लाइक है, जो आज भी आपको देखने का मौका मिलेगा, इस तरह के आप देखेंगे। ठीक, फॉक आर्किटेक्चर है, आप जो थैस्ड बैम्बू का जो घास फूस का बनाया गया है, कितना रोमांचकारी है, कितना देखिए इसमें आपको कलाकृतियां भरपूर है और यह थैस्ड का बना हुआ है, घास फूस का बना हुआ देख रहे हैं या घर, ये सब उस समय का यह एक बहुत बड़ी देन है। आर्किटेक्चर से भी अच्छा है और कलात्मक पूरे भरा पड़ा है जो आपको आकर्षित करता है कि आप आइए देखिए मुझे। या जलालुद्दीन का जो कॉइन्स है, यहाँ पर हम थोड़ा कॉइन्स पर चर्चा करेंगे। या कॉइन्स जो है पर्सियनेट स्टाइल का है या बहुत, और इनका नाम भी इसमें खुदा हुआ है। या बहुत बड़ा सिल्वर टंका है, इसमें दनुज मर्दना इशूड एट जो दनुज मर्दना जो है आपको उनके द्वारा इशू किया है गया है। और इसका टकसाल जो है चतिग्राम, जिसको चितागोंग अभी कहते हैं, 1417 में है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, या आप देख सकते हैं। यह सब प्रमाणिकता है, सिक्का को मिलने से प्रमाणिकता और बढ़ जाती है। तो फा, फॉक आर्किटेक्चर और कॉइन्स, सिल्वर टंका कॉइन्स के मिलने से बहुत कुछ हम लोगों को आ, साबित होता है कि उस समय यह एक अच्छे राजवंश के रूप में कार्य कर रहे थे। मैं डिप्लोमेटिक पोजीशन के बारे में भी थोड़ा सा चर्चा करना चाह रहा हूँ कि इनका diplomatic position, mission, vision, position इनका बहुत ही अच्छा था, क्योंकि इन्होंने ग्लोबल अट्रैक्शन अपने तरफ खींचा है। मामलुक सुल्तान जो इजिप्ट के थे वह इनके पैट्रोनाइजिंग थे और रिलीजियस कॉलेज इन मक्का का भी इनका बहुत ही वर उनका छत्र छाया था। और इन्होंने आपको अपने वेल्थ एंड पावर से इन्होंने caliph of God in universe की टाइटल भी लिए थे। तो यह एक बहुत बड़ी बात है कि मामलुक सुल्तान जो इजिप्ट के हैं उनका संरक्षण इन पर मिला था। आ, मैं आपको बता रहा हूँ official court of language Bengali language ही था, आ, या ध्यान रखेंगे। और इनका डेथ 1433 में हुआ था और यह इकला इकला एकलाही जो मौसोलियम है पांडुआ में, वहीं पर इनका डेथ हुआ। आप देख रहे हैं कि बंगाल का जो पोजीशन था, बंगाल का पोजीशन कैसे कैसे यह पूरे आपको अरबिया कंट्री, अरब कंट्री से लेकर के अफ्रीका से लेकर के सुमात्रा से लेके ब्रुनई से लेके चाइना तक इनका फैला हुआ था। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण था, या सभी जगहों पर इनका संपर्क था। तो इसे भी बता पता कर सकते हैं कि यह कितने दूरी तक फैला हुआ था। Maritime links with sultanate of Bengal, इनका जो मैरीटाइम से संपर्क था, इसका मतलब है व्यापारिक रूप से भी ये लोग मजबूत थे और काफ़ी व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत इनका आयात और निर्यात होता, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता था। यह बात इससे साबित होता है। आइए मैं और आगे बता रहा हूँ। यह उनके बेटे जो थे, आपको उनके बारे में बता रहा हूँ, शमसुद्दीन अहमद शाह है। इनके समय में भी आपको आ, आपको यह बात आपको जान लीजिए कि यह जो आप देख रहे हैं, मॉस्क देख रहे हैं, यह मौजमपुर शाही मॉस्क है, जो यह आपको इनके ऑफिसर जो थे फिरोज खान एंड अली मूसा जो इनको बनाए थे, इन्हीं के काल में बनाए थे। और यह जो है सो बहुत ही सुंदर और बहुत ही बेहतर मॉस्क था। तो यह इनकी, इसका मतलब है कंट्रीब्यूशन ऑफ आर्किटेक्चर में स्थापत्य से इनका लगाव था। लेकिन यह जो है तीन ही वर्ष रह सके शासन में, उनके बाद इनका कोई वंश नहीं था, कोई इनके बाल बच्चे नहीं थे जो इसको कंटिन्यू कर सके। तो फिर इस फरिश्ता जो वर्णन करते हैं कि इनके कोई इशू नहीं रहने के कारण नासिर अद दीन गुलाम गुलाम जो थे वह जो है इनके जो डायनेस्टी को सीज कर लिए, क्योंकि इनके डेथ के बाद कोई बचा नहीं और वह राजा हो गए। उसके बाद इनका इस वंश का खात्मा हो गया, इस वंश की समाप्ति हो गया। लेकिन इस पर जो है आपका बहुत सारी चीजें अभी और शेष बाकी है। चलिए, जय हिंद, जय भारत।